कहते हैं कि वक्त की मार सबसे डरावनी होती है और वो किसी को नहीं छोड़ती। ये लाइन सपा नेता Azam Khan के हालात पर बिल्कुल फिट बैठ रही है। बता दें कि यूपी में सीएम योगी का एक्शन लगातार देखने को मिल रहा है, जिससे बड़े-बड़े नेता, मंत्री और माफिया कांप उठे हैं, क्योंकि कार्रवाई के बाद इनकी करतूतें सामने आ रही हैं और फिर इनको सजा भी मिल रही है। वहीं Samajwadi Party के नेता Azam Khan के बेटे Abdullah Azam एक के बाद एक मुश्किलों में फंसते जा रहे हैं, जिसके बाद जेल में बंद Azam Khan रोने और बिलखने पर मजबूर हो गया है। अब कहा यह जा रहा है कि अपने करीबियों पर कार्रवाई होता देख सपा अध्यक्ष akhilesh yadav भी डर गए हैं कि शायद अगला नंबर कहीं मेरा ही ना आ जाए। नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV uttar pradesh और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। इस खास प्रोग्राम पर्दाफाश में आपका स्वागत है। पर्दाफाश में आज बात होगी मुसीबतों में फंसे Azam Khan और उनके बेटे की। तो चलिए शुरुआत करते हैं। मुसीबतों में फंसा Azam Khan का परिवार, जेल में बंद बेटे की बढ़ने वाली है मुश्किल। करोड़ों की स्टांप चोरी में फंसे Abdullah Azam, डीएम कोर्ट ने जारी किए तीन अलग-अलग नोटिस। सपा नेता Azam Khan और उनके परिवार से जुड़ी खबर सामने आती रहती है, कभी किसी मामले में सुनवाई को लेकर, तो कभी बेटे की बढ़ती मुश्किलों को लेकर, कभी Azam Khan के डर को लेकर, तो कभी उनके खत्म होते रसूख को लेकर। एक बार फिर से जेल में बंद Azam Khan के बेटे की मुसीबत बढ़ती जा रही है। स्टोरी में आगे बात करेंगे कोर्ट से क्यों जारी हुआ बाप बेटे से हर्जाना वसूली का आदेश। आगे ये भी बताएंगे कि कैसे अब akhilesh yadav ने अपने करीबी रहे Azam Khan को भुलाना शुरू कर दिया है। लेकिन सबसे पहले बताते हैं स्टांप चोरी का पूरा मामला क्या है और कैसे इस मामले ने Abdullah Azam Khan की मुश्किलों में इजाफा कर दिया है। Samajwadi Party के वरिष्ठ नेता Azam Khan और उनके बेटे Abdullah की परेशानी कम होने का नाम नहीं ले रही है। फिलहाल दोनों जेल में बंद हैं। Azam Khan Sitapur jail में तो Abdullah Hardoi जिला कारागार में बंद है। इस बीच रामपुर डीएम की अदालत ने Abdullah Azam के खिलाफ तीन नोटिस जारी किए हैं। ये नोटिस एक करोड़ उनहत्तर लाख रुपए की स्टांप चोरी के मामले में जारी किया गया है और इस नोटिस को हरदोई जिला कारागार भेज दिया गया है। बता दें कि Abdullah Azam Khan ने आवासीय भूमि को कृषि भूमि दिखाकर बैनामा कराया था। इसी में एक करोड़ उनहत्तर लाख रुपए के स्टांप की चोरी का मामला सामने आया था, जिसका डीएम कोर्ट ने संज्ञान लिया और तीन अलग-अलग नोटिस Abdullah Azam Khan के खिलाफ जारी किए गए। पूर्व विधायक Abdullah Azam Khan के स्टांप चोरी का मामला दो हज़ार बाईस का है।
Abdullah Azam Khan ने तीन जमीन खरीदकर उनका बैनामा कराया था। पहला मामला 21 फरवरी 2022 का है। Abdullah Azam Khan ने बेंजीरपुरा घाटमपुर में लगभग 9 हेक्टेयर जमीन खरीदी और उसका बैनामा कृषि भूमि की दर से करा लिया। इस मामले में लगभग एक करोड़ एक लाख रुपए की स्टाम्प चोरी पकड़ी गई। दूसरा मामला 4 अप्रैल 2022 का है। Abdullah Azam Khan ने बेंजीरपुरा घाटमपुर में लगभग तीन हेक्टेयर जमीन खरीदी, जिसका बैनामा भी कृषि भूमि की दर से ही कराया गया। इस मामले में 34 लाख रुपए की स्टाम्प चोरी पाई गई। तीसरा मामला 8 अप्रैल 2022 का है। Abdullah ने बेंजीरपुरा घाटमपुर में लगभग तीन हेक्टेयर जमीन का बैनामा कृषि भूमि की दर से कराया। इस मामले में भी 34 लाख रुपए के स्टाम्प चोरी पकड़ी गई। अब इस मामले में एडीसी रेवेन्यू प्रेम किशोर पांडे का कहना है कि Abdullah Azam Khan ने 2022 में तीन जमीन खरीदी, उनका बैनामा कराया। तीनों ही जमीन आवासीय थी, लेकिन उनका बैनामा कृषि भूमि की दर से करा लिया गया, जिसमें लगभग एक करोड़ उनहत्तर लाख के स्टाम्प की चोरी पकड़ी गई है। इस मामले में Abdullah Azam Khan को स्टाम्प चोरी को लेकर तीन नोटिस जारी किए गए हैं। उनके आवास पर ये नोटिस भेजे गए थे, वहां किसी ने ये नोटिस नहीं लिया, जिसके बाद इसे Hardoi jail भेजा गया है। अब आपको बताते हैं कि Azam Khan और उनके बेटे के लिए हाईकोर्ट का आदेश क्या है। दरअसल Samajwadi Party के नेता रहे Azam Khan और Abdullah Azam की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। अब हाईकोर्ट ने उनसे हर्जाना वसूली का आदेश जारी किया है। इसके लिए हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार ने डीएम रामपुर को पचास हजार रुपए का हर्जाना वसूल करने का आदेश जारी किया। जानकारी के मुताबिक Azam Khan की कोर्ट में एक याचिका को खारिज करते हुए कोर्ट ने उन पर हर्जाना लगाया था। Samajwadi Party के वरिष्ठ नेता रहे Azam Khan के खिलाफ रामपुर कोर्ट में केस चल रहे हैं। Azam Khan और Abdullah Azam दोनों जेल में बंद हैं। बावजूद इसके उनकी मुसीबतें थमने का नाम नहीं ले रही हैं। हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार ने डीएम रामपुर को Azam Khan और Abdullah Azam से पचास हजार रुपए का हर्जाना वसूल करने का आदेश दिया। यह हर्जाने की धनराशि Azam Khan और Abdullah Azam से वसूली कर हाईकोर्ट की लीगल सर्विस कमेटी के पास जमा कराई जाएगी। जानकारी के मुताबिक साल 2022 में सपा नेता Azam Khan ने अपने वकील के जरिए हाईकोर्ट में एक याचिका दायर की थी। इसमें जौहर यूनिवर्सिटी में जबरदस्ती अव्यवस्था फैलाने का आरोप लगाया गया था। साथ ही मामले में यूपी सरकार, रामपुर डीएम, SP और थाना अजीम नगर को पक्षकार बनाया गया था। मामले की सुनवाई में कोर्ट ने Azam Khan की याचिका को खारिज कर दिया था। मामले में कोर्ट ने उन पर पचास हजार रुपए का जुर्माना भी ठोका था, जिसे Azam Khan ने एक साल तीन महीने से जमा ही नहीं किया।
इसी वजह से हाईकोर्ट ने अब रामपुर डीएम को वसूली के आदेश जारी किए। बता दें कि एक समय था जब यूपी में Azam Khan की तूती बोलती थी, जो चाहता था वही करता था, लेकिन वक्त इसी को कहते हैं। जब Azam Khan का दौर था तब उसने नवाबों की हुकूमत के दौर का इतिहास पलटते हुए कई सड़कों चौराहों के नाम बदलवाए और अब आजम का रसूख खत्म हुआ तो उनके दौर में रखे सड़कों चौराहों के नाम भी खत्म होने लगे हैं। पालिका बोर्ड की बैठक में शहर विधायक ने इसकी शुरुआत कर दी थी। रामपुर में 1774 से उन्नीस सौ उनचास तक नवाबों की हुकूमत रही। इस दौरान शहर की प्रमुख दोनों सड़कों को राह रजा और राह मुर्तजा यानी कि नवाब रजा अली खां और नवाब मुर्तजा अली खां के नाम से जाना जाता था। लेकिन 2012 में जब सूबे में सपा की सरकार आई और Azam Khan नगर विकास मंत्री बने तो उन्होंने सबसे पहला काम यही किया, रियासतकालीन गेट ध्वस्त कराकर उनके नाम बदलवाए, चौराहों सड़कों के नाम बदलवाए। और अब जब आजम का रसूख खत्म हुआ तो रामपुर ने फिर नई इबारत लिखनी शुरू कर दी, क्योंकि अब शहर विधायक आकाश सक्सेना ने कई सड़कों चौराहों के नाम बदलवा दिए। कभी रामपुर Azam Khan का गढ़ कहा जाता था, लेकिन वक्त ने करवट ली तो सब तहस नहस हो गया। आज आजम धोखाधड़ी के केस में Sitapur jail में बंद है, बेटा Abdullah Hardoi की जेल में और पत्नी तंजीम फातिमा रामपुर के कारागार में सजा काट रही है। भाजपा की सूबे में सत्ता आने के बाद आजम की ऐसी घेराबंदी हुई कि उसकी हालत पूरी तरह से खराब हो गई है। इतना ही नहीं, सबसे करीबी रहे सपा प्रमुख akhilesh yadav ने अब आजम को भुलाना भी शुरू कर दिया है। तभी तो आज उसका साथ दे रहे जिसके खिलाफ Azam Khan ने अपनी राजनीति चमकाई थी। जिस नवाब खानदान के खिलाफ रामपुर में आवाज बुलंद कर सियासत की बुलंदी पर Samajwadi Party के नेता आजम पहुंचे थे, अब फिर से उसी नवाब खानदान का रामपुर की सियासत पर मजबूत दखल होने की चर्चा से वहां की राजनीति सरगर्मी तेज हो गई है। दरअसल सपा नेता Azam Khan, उनकी पत्नी तंजीम फातिमा और बेटे Abdullah Azam के एक केस में सजा होने के कारण चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य ठहराया जा चुका है, जिसके बाद रामपुर लोकसभा सीट पर कांग्रेस की नजर बनी हुई है। चर्चा है कि इस सीट को कांग्रेस गठबंधन ने सपा से मांग लिया है। बदलते सियासी समीकरण में कांग्रेस ने अपनी पूर्व सांसद और नवाब खानदान की बहू नूरबानो को संभावित कैंडिडेट भी बताना शुरू कर दिया है। सपा नेता Azam Khan की सियासत की शुरुआत नवाब खानदान के खिलाफ हुई थी। आजम कहते थे कि नवाब खानदान ने गरीबों की मेहनत की कमाई से राज किया है, नवाब खानदान गरीब विरोधी है। Azam Khan इसी सियासत के बल पर नवाब खानदान के खिलाफ आवाज बुलंद करते करते दस बार विधायक चुने गए। एक बार राज्यसभा सदस्य और लोकसभा सदस्य भी रहे। सूबे में चार बार कद्दावर मंत्री का ओहदा भी संभाला। आजम के सियासत में चमकने के बाद नवाब रामपुर खानदान की सियासत कमजोर पड़ती गई। नहीं तो नवाब खानदान के जुल्फिकार अली रामपुर सीट से 1971, 1980, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ नवासी में कांग्रेस से सांसद रहे। उन्नीस सौ सत्तावन में भी नवाब खानदान के सैयद रजा मेहदी और उन्नीस सौ बासठ में इसी खानदान से अहमद मेहदी कांग्रेस से सांसद चुने गए थे। उसके बाद नवाब खानदान की बहू बेगम नूरबानो उन्नीस सौ छियानवे और उन्नीस सौ निन्यानवे में कांग्रेस से ही सांसद चुनी गई। दो हज़ार नौ में नूरबानो कांग्रेस से हार गई। उनके बेटे नवाब काजिम अली उर्फ नवेद मियां रामपुर सीट से विधायक रहे और स्वार विधायक और स्वार से भी विधायक रहे। यूपी की सरकार में मंत्री भी रहे। नवेद मियां को आजम के बेटे Abdullah Azam ने दो हज़ार सत्रह में स्वार से चुनाव हरा दिया। नवेद मियां के बेटे नवाब खानदान के हमजा मियां को भी दो हज़ार बाईस में Abdullah ने स्वार से चुनाव हरा दिया था। हालांकि दोनों बार कानूनी अड़चन के चलते Abdullah Azam की विधायकी भी चली गई और अब Azam Khan का रसूख और उसकी राजनीतिक पकड़ बहुत कमजोर हो गई है, जिसके बाद akhilesh yadav भी करीबी रहे आजम को भुलाने लगे हैं। पर्दाफाश में फिलहाल के लिए इतना ही। आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।